Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है अपराजिता का पौधा। अगर सर्दियों के टाइम आपका अपराजिता का पौधा पूरी तरीके से सूख गया था तो वो कौन से ट्रिक हैं जिसको अगर आप अपने अपराजिता के पौधे के ऊपर करेंगे, वो कौन सा fertilizer है जिसको अगर आप इस समय अपराजिता के पौधे को देंगे तो आपका सूखता अपराजिता बच जाएगा और फिर से हरा भरा हो जाएगा, मेरे कुछ इस पौधे की तरह जो कि कुछ दिन पहले बिल्कुल सूखा पड़ा हुआ था। तो कुछ ज़रूरी काम आपको करने हैं अपने अपराजिता के पौधे के ऊपर। आपका अपराजिता नई नई ब्रांचेस निकालना शुरू कर देगा और काफ़ी सारे फूलों और कलियों से भी भर जाएगा। आप देखेंगे कि कुछ ही दिन में काफ़ी सारी अच्छी अच्छी फ्लावरिंग इसके ऊपर होने लगेगी और जो अपराजिता सूख चुका था वो फिर से हरा भरा हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या-क्या करना है, इस टॉपिक पर एक पहला वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, जो कि लगभग एक महीने पहले फरवरी में मैंने आपके साथ शेयर किया था, जिसमें मैंने दिखाया था कि मेरा पौधा बिल्कुल सूख चुका था। लेकिन अभी एक महीने बाद उस पौधे की क्या कंडीशन है और आगे आपको उस पौधे में क्या काम करना है, ये सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। ज़रूरी नहीं है कि अपराजिता के ऊपर महंगे महंगे fertilizer को आप डालो और मार्केट से आप fertilizer ख़रीद कर डालेंगे तभी अपराजिता फ्लावरिंग करेगा। कुछ बहुत ही आसान से होममेड fertilizer हैं जिसको डालकर आप अपने अपराजिता की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं और अनगिनत फूल और कलियां ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हुए, अगर आप में से किसी ने मेरा जो पहला वाला वीडियो फरवरी में मैंने शेयर किया था उसको नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लें। तो आगे का जो प्रोसेस इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ वो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो फ्रेंड्स, ये वही पौधा है जिसमें मैंने फरवरी में काम किया था और ये बिल्कुल सूख गया था, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसके अंदर काफ़ी सारी नई ग्रोथ आ गई है, पत्तियां आ गई हैं और एक आध ब्रांच इसमें कलियां भी इसके अंदर बननी शुरू हो गई हैं। तो आगे अब इस पौधे में हमको क्या करना है, कौन सा fertilizer देना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है जिससे कि तेज़ी से हमारा अपराजिता फ्लावरिंग करे। टिप्स नंबर वन, जैसे ही आपके पौधे में नई पत्तियां आनी शुरू हो जाती है तो जो ब्रांचेस बिल्कुल ही सूख चुकी है और जो ख़राब हो गई है, जिसके ऊपर लगता है कि अभी पत्तियां निकल कर नहीं आने वाली है, ऐसी ब्रांचेस को आपको काट करके निकाल देना है। जैसे कि मैं इसमें करने वाली हूँ, वो सारी ब्रांचेस जो आप देख रहे हैं काफ़ी जगह से काफ़ी सारी पत्तियां निकल गई हैं, लेकिन कुछ ब्रांचेस अभी भी सूखी पड़ी हुई हैं। तो सबसे पहले तो मैं इन ब्रांचेस को काट करके निकालने वाली हूँ। इनको मैंने पहले इसलिए नहीं काटा क्योंकि मैं पहले वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि अपराजिता के पौधे में पूरी तरीके से सूखी हुई ब्रांचेस को आपको तब तक नहीं काटना है जब तक कि इसके अंदर नई ग्रोथ ना आने लग जाए। अगर आप इसकी ब्रांचेस को स्टार्टिंग में ही बहुत ज़्यादा काट देंगे तो ये बहुत नाजुक होता है और इसकी जो तने हैं वो सूख जाएंगे काटने के बाद भी। तो इसीलिए जब तक इसके अंदर नई ग्रोथ आनी ना शुरू हो, आपको बहुत ज़्यादा कटाई छटाई इसके अंदर नहीं करनी है। ये गलती आपको नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा कटाई छटाई स्टार्टिंग में ही कर देंगे तो जो इसकी ब्रांचेस हैं जो कि पूरी तरीके से नहीं सूखी हैं, अंदर से हरी हैं, वो सूख जाएंगी। इसीलिए मैंने इसकी सारी की सारी ब्रांचेस को नहीं काटा था। लेकिन जैसे ही इसके अंदर पत्तियाँ निकलनी शुरू हो जाएंगी तो जो ख़राब ब्रांचेस पड़ी हुई है, सूखी हुई, अब इसको अगर आप काट देंगे तो बाकी जो हमारी नई नई ब्रांचेस निकल करके आई हैं, जिन ब्रांचेस के ऊपर पत्तियाँ आई हैं, उनके ऊपर कोई भी नुकसान नहीं पहुँचेगा। इन ब्रांचेस को काटते समय एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि एकदम से सटा करके, यानी जहाँ से नई ग्रोथ आ रही है वहाँ से बिल्कुल आपको नहीं कटना है, एक दो इंच ऊपर ही आप कटिंग करेंगे, क्योंकि कटिंग करने के बाद अभी धूप काफ़ी तेज़ होने लग गई है तो कुछ इंच तक ब्रांचेस ये सूखेगी। तो इसीलिए आपको कटिंग थोड़ा-थोड़ा ऊपर करना है, बहुत नीचे से, यानी कि जहाँ से ग्रोथ निकल रही है बिल्कुल उससे चिपका कर आपको कटिंग नहीं करनी है। तो फ्रेंड्स, पहला काम मैंने यहाँ पर कर दिया है, पौधे के अंदर इसकी जितनी भी बेकार ब्रांचेस थी उसको मैंने निकाल दिया है। अभी पौधे को एक अच्छा सा शेप भी मिल गया है और जो ब्रांचेस सूखी पड़ी हुई थी पौधे की एनर्जी को ले रही थी, अभी सारा जो फोकस है पौधे का नई पत्तियों को और फूलों को बनाने के ऊपर लग जाएगा। अभी दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है कि इस पौधे को आपको पूरे दिन की धूप में रखना है। अपराजिता एक धूप का पौधा है और गर्मियों में ही अच्छी फ्लावरिंग करता है, तो जितनी अच्छी धूप मिलेगी इसको, जितना अच्छा टेम्परेचर मिलेगा इसको, ये उतनी ही तेज़ी से फ्लावरिंग करना शुरू करेगा। टिप्स नंबर थ्री, अपराजिता की जो मिट्टी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि मिट्टी को कितना गीला रखना है और कितना सुखाना है। तो एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अपराजिता की मिट्टी को कभी भी आपको बिल्कुल नहीं सुखाना है कि मिट्टी हार्ड हो जाए, क्योंकि अपराजिता को मॉइस्ट मिट्टी पसंद है, यानी हल्की हल्की सी ऐसी मिट्टी जो गीली सी हो पर हाथ में ना चिपके, ऐसी मिट्टी अपराजिता की रखनी चाहिए। इसकी जो पत्तियां हैं वो काफ़ी नाजुक होती हैं और जैसे ही मिट्टी एकदम से सूख जाती है तो आप देखेंगे कि इसकी जो पत्तियां हैं वो मुरझा जाती हैं। तो इसीलिए मिट्टी को आपको हमेशा हल्का कुछ इस तरीके से, जैसी मेरी मिट्टी दिखाई दे रही है आपको, मॉइस्ट रखना है। जब भी आप fertilizer दोगे तो हल्की सी मॉइस्ट मिट्टी में ही देना, मिट्टी को बहुत ज़्यादा कभी भी नहीं सुखाना है। अब यहाँ पर एक गलती आपको नहीं करना है, मैंने आपको बोला है कि मिट्टी आपको हल्की मॉइस्ट रखना है, लेकिन मिट्टी को बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना है। अगर आप मिट्टी में बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो यहाँ पत्तों के ऊपर सीधा-सीधा असर पड़ता है और फ्लावरिंग आपको कम मिलेगी। पहली चीज़ तो जो पत्ते निकल कर आएंगे इनका कलर आपको हरे रंग का ना मिल करके कुछ पत्ते पीले मिलेंगे आपको और पत्तियां डल कलर की मिलेंगी आपको, और जो फूल निकल कर आएंगे वो बहुत लेट निकल कर आएंगे। पत्ते तो निकलेंगे, आपका पौधा ग्रोथ भी करेगा, लेकिन फ्लावरिंग कम आएगी क्योंकि जो जड़ें हैं वो प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगी अगर आपकी मिट्टी लंबे टाइम तक गीली पड़ी रहेगी। तो ज़रूरत के हिसाब से ही पानी आप दें। अगर लगता है कि मिट्टी सूख रही है तो आप थोड़ा सा पानी इसको दे दीजिए, लेकिन आपको लगता है कि मिट्टी बहुत गीली है तो आप एक दिन रुक कर, दो दिन रुक कर भी इसको पानी दे सकते हैं। इसके बाद आखिरी टिप जो है इसका fertilizer. अगर आपने अपने पौधे में काम कर लिया है और आपके अपराजिता के पौधे की ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है, कुछ इस तरीके से नई पत्तियाँ आनी शुरू हो गई है, तो अब आपको क्या करना है, कौन सा fertilizer देना है जिससे कि तेज़ी से कलियाँ और बहुत सारे फूल आपके अपराजिता के पौधे के अंदर निकल करके आए। तो इसके लिए अगर आपके पास घर में सरसों की खली का पाउडर है या फिर सरसों की खली है तो आप एक चम्मच सरसों की खली का पाउडर अपराजिता के पौधे के अंदर पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं। आप उसका लिक्विड fertilizer बना करके भी दे सकते हैं। अगर आपके पास घर के अंदर सीवीड रखा हुआ है तो आप एक चम्मच सीवीड अब ऐसे में अपराजिता के पौधे के अंदर डाल सकते हैं। इससे इसकी पत्तियां जो है काफ़ी सुंदर निकल करके आएंगी। लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग हैं जिनके पास घर में कोई भी मार्केट का fertilizer नहीं है, तो हमें अपराजिता के पौधे के लिए सरसों की खली के पाउडर जैसा एक fertilizer कैसे बनाना है। फ्रेंड्स, ये है सरसों के दाने। सरसों के दाने आप कोई सा भी ले सकते हैं, काले वाले सरसों के दाने या फिर पीले रंग के सरसों के दाने, कोई भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सरसों के दानों से ही सरसों की खली बनाई जाती है, इसके अंदर से तेल निकालने के बाद। लेकिन आप घर में सरसों का पाउडर कैसे बनाकर अपने पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके लिए सबसे पहले आप सरसों को किसी भी जार में डाल करके इसको पीस लीजिए। इसका एक बहुत ही पतला सा पाउडर आपको बना लेना है। सीधे सरसों के दानों को कभी भी पौधे के अंदर नहीं डालना है। सीधे ही सरसों आप पौधे में डाल देंगे तो सरसों उगकर आ जाएगा। आपको कुछ इस तरीके से एक बहुत ही पतला सा पाउडर बना लेना है। जितना महीन आप पीस सकते हैं उतना महीन आपको इसको पीसना है। इसके बाद एक दिन के लिए आप इसको धूप में रख दो, जिससे कि इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा। जब हम दानों को पीसते हैं तो इसके अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर होता है। अगर आप एक दो दिन के लिए धूप में रख देंगे तो इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाएगा। फ्रेंड्स, काफ़ी सारे लोगों को डाउट है कि इसके अंदर तेल होता है, कहीं ये नुकसान तो नहीं करेगा। तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योर कर दूं कि ये किसी भी तरीके से पौधे को नुकसान नहीं करता है। मैं काफ़ी दिनों से इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। बस डालते समय आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़ तो आपको इसको मिट्टी में ऊपर नहीं बिखराना है। थोड़ा सा गड्ढा सा बना करके आप इसको डालने के बाद मिट्टी से अच्छे से ढक दो, या फिर आप इसका लिक्विड fertilizer बना करके दे सकते हैं। एक चम्मच एक दिन के लिए पानी में भिगोकर आप रख दो। अगले दिन उसको छान कर जो लिक्विड fertilizer बनेगा उसको पौधे की मिट्टी में आप डाल सकते हैं। ये पौधे के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। आप में से कोई भी जिसके पौधे में ना तो फ्लावरिंग हो रही है और ना ही ग्रोथ हो रही है, सभी फूलों वाले पौधे में हम इस पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर फास्फोरस बहुत अच्छी मात्रा में पाई जाती है और कैल्शियम भी बहुत अच्छी मात्रा में पाई जाती है। तो ये गुड़हल और गुलाब के लिए भी बहुत ही बढ़िया fertilizer का काम करेगा।
इसके साथ ही इसके अंदर आयरन और मैग्नीशियम की बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है। तो जो कमी हम सी वीड से अपने पौधे के अंदर पूरा करते हैं, वही कमी ये दूर कर देगा नेचुरल तरीके से आपके पौधे के अंदर। तो आपके पौधे में ना तो पत्ते पीले पड़ेंगे और ना ही फूलों की कमी बनी रहेगी। ये जो सरसों का पाउडर है, ऐसा नहीं है कि आपके घर में है तो आप रोज़ रोज़ डालो, इसको सिर्फ एक चम्मच पंद्रह दिन में एक बार देना है। अगर आपको अपने पौधे में ज़्यादा अच्छा रिजल्ट चाहिए, ख़ास तौर पे अपराजिता के पौधे में, तो आपको दस दिन में एक बार प्याज के छिलके का लिक्विड fertilizer बना करके भी देना है। यानी कि महीने में दो बार एक चम्मच सरसों का पाउडर और दस दिन में एक बार आपको प्याज के छिलके का लिक्विड fertilizer बना करके देना है। आप प्याज को सुखाकर इसको पाउडर बनाकर भी रख सकते हैं। प्याज का भी आसानी से सुखाने के बाद पाउडर बन जाता है। और अगर आप लिक्विड fertilizer नहीं बना रहे हैं तो एक चम्मच दस दिन में आपको देना है, या फिर आप इसी पाउडर के साथ जो अभी हमने ये सरसों का पाउडर डाला है, इस एक चम्मच सरसों के पाउडर के साथ लगभग डेढ़ से दो चम्मच आप प्याज के छिलके का पाउडर भी डाल सकते हैं पंद्रह दिन में एक बार। तो फ्रेंड्स, फटाफट से इस fertilizer को आप अपने अपराजिता के पौधे में डालें, आपको मार्केट के fertilizer से भी ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट आपके पौधे के ऊपर दिखाई देगा। दूसरी चीज़, ये एक नेचुरल fertilizer है और अपराजिता एक बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है। तो हम कोशिश यही करते हैं कि इसके अंदर एक ऑर्गेनिक fertilizer दें, किसी भी तरीके का केमिकल fertilizer ना डालें। फ्रेंड्स, कोई भी होममेड fertilizer देते समय बस कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखें। कभी भी गीली मिट्टी में कोई fertilizer ना दें और घर में आपके पास अवेलेबल है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बार-बार उस fertilizer को दो, आपका पौधा ख़राब भी हो सकता है। बस दो से तीन बार इस fertilizer को आप अपने पौधे के अंदर डाल दो, आपका अपराजिता का पौधा जंगल की तरह घना होकर अनगिनत फूलों और कलियों से भर जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.